हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। आप सभी दोस्तों के लिए फिर से नई Job Vacancy का अपडेट लेकर आ गया हूं। आज मैं आप लोगों के लिए दोस्तों इन्फोसिस कंपनी का Job Vacancy का अपडेट लेकर आ गया हूं। जी हाँ दोस्तों, इन्फोसिस कंपनी में नई भर्ती आ गई है, लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आ गया है, जिसके बारे में आज मैं आपको अपडेट करने वाला हूं, बताने वाला हूं। दोस्तों इन्फोसिस कंपनी में आप लोगों के लिए बम्पर भर्ती निकाला गया है, यानी कि आपको यहाँ पे मल्टीपल पोस्टों पर और मल्टीपल लोकेशंस पर जॉब देखने को मिलने वाला है। ये दोस्तों बहुत ही बढ़िया मौका आप लोगों के लिए होने वाला है अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हो। इस वीडियो में दोस्तों आपको पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी। यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि यहाँ पे इन्फोसिस कंपनी में किस किस पोस्ट पर किस किस लोकेशंस पे जॉब आया है, जॉब का प्रोफाइल आपको कैसे निकालना है, ऑफिशियल प्रोफाइल कैसे निकालना है, अप्लाई कैसे करना है, क्वालिफिकेशंस क्या मांगा गया है, जॉब लोकेशंस क्या होने वाला है, पूरी की पूरी जानकारी दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाला है। एंड आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो इन्फोसिस का रिक्रूटमेंट आ गया है, 2022 का नया भर्ती आ गया है, यानी कि इन्फोसिस कंपनी में बम्पर भर्ती आ गई है, लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आ गया है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। बाकी दोस्तों सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह भी है कि यहाँ पर नो फीस दिया गया है। नो फीस का मतलब यह है कि आप लोग इन्फोसिस कंपनी में जॉब के लिए, नौकरी के लिए बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर पाओगे। साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे Work From Home job भी देखने को मिलने वाला है, यानी कि दोस्तों अगर आप वर्क एट होम जॉब करना चाहते हो, घर बैठे जॉब करना चाहते हो, तो ऐसा भी यहाँ पे वर्क अवेलेबल है जो कि आपको यहाँ पे इन्फोसिस कंपनी में देखने को मिलने वाला है। बात करें दोस्तों सैलरी के बारे में, तो सैलरी पैकेज भी आपको हैंडसम मिलेगा अकॉर्डिंग आपके पोस्ट और यहाँ पे इन्फोसिस कंपनी के रूल के हिसाब से हैंडसम सैलरी मिलेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे मेल कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं इन्फोसिस कंपनी में जॉब के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे ऑल इंडिया के लिए जॉब है, ये भी बहुत ही अच्छी बात है। सो, आपको करना क्या है, कैसे आपको जॉब का डिटेल निकालना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे कैसे आना है, जॉब का प्रोफाइल कैसे निकालना है, मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों बस करना क्या है, वीडियो को देखते रहना है, साथ साथ में वीडियो को लाइक करके शेयर करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। दोस्तों अगर आप लोगों को यहाँ पे इन्फोसिस कंपनी का जॉब का डिटेल निकालना है तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे W W dot infosys dot com की वेबसाइट पर आ जाना है। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउजर ओपन करके सर्च कर लेना है इन्फोसिस। यहाँ जैसे आप यहाँ पे इन्फोसिस सर्च करोगे तो यहाँ पे दोस्तों जो पहले नंबर पे वेबसाइट आती है, टॉप पे वेबसाइट आती है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पे W W dot Infosys dot com की वेबसाइट पे आ जाओगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। अभी हम आ गए हैं इन्फोसिस की वेबसाइट पे। अब इस वेबसाइट पे आने के बाद कैसे जॉब का डिटेल निकालना है मैं आपको बता देता हूँ। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा काम है दोस्तों। वेबसाइट पे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, यानी कि आप लोगों को नीचे की तरफ आना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको अलग अलग लिंक देखने को मिल जाएगा, जैसा कि देख सकते हो। सो आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को नीचे आने के बाद दोस्तों करना क्या होगा, यहाँ पे आपको कंपनी वाले लेवल में आना है। कंपनी वाले लेवल में आओगे तो यहाँ पे आपको तीसरे नंबर पे एक लिंक मिलेगा कैरियर्स का, जैसा कि देख सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पे आप थ्री लाइन पे भी क्लिक करके कैरियर्स का लिंक निकाल सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो, ठीक है। तो आप लोगों को करना क्या है, चाहे आप यहाँ पे क्लिक करो या फिर यहाँ पे क्लिक करो, कैरियर्स के बटन पे आपको क्लिक करना है।
जैसे आप यहाँ पे कैरियर्स के लिंक पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने न्यू पेज आ जाएगा, यानी कि आप लोग रीडायरेक्ट हो जाओगे कैरियर के पेज पे। अब इस पेज पे आने के बाद नीचे की तरफ आना है, नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे आप लोगों को सिंपल सा काम है। यहाँ पे करना क्या होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सपीरियंस प्रोफेशनल यहाँ पे दिया गया है, एक लेबल बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे एक्सपीरियंस्ड प्रोफेशनल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के सामने नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज पे दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो जो एक्सप्लोर आपको करना है, जो आप ओपनिंग का डिटेल निकालना है वो आपको किस कंट्री का निकालना है। यहाँ पे अलग अलग कंट्री दिया गया है, जैसे कि ब्राज़ील हो गया, जैसे अमेरिका का जो भी है यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि ब्राज़ील है, कनाडा है और यहाँ पे दोस्तों मैक्सिको है और आपका यूएसए हो गया। तो हमें क्या करना है, हमें इंडिया के अंदर का जॉब निकालना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस बीच वाले में आना है, सेंटर वाले लेवल में आना है। सेंटर वाले लेवल पे आओगे तो यहाँ पे आपको चौथे नंबर पे मिलेगा हांगकांग के नीचे आपको मिलेगा इंडिया का बटन, इंडिया का लिंक लेबल, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे इंडिया वाले पे क्लिक करोगे ना तो जो भी यहाँ पे दोस्तों इंडिया के अंदर इन्फोसिस कंपनी का रिक्रूटमेंट चल रहा होगा, job vacancy चल रहा होगा, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये है जॉब का पेज, यानी कि जो भी यहाँ पे इन्फोसिस में रिक्रूटमेंट आता है इसी पेज पे अपडेट किया जाता है, जैसा कि देख सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों टोटल 1242 जॉब का डिटेल है, यानी कि जॉब अपडेट किया गया है इस जॉब के पेज पे। और यहाँ पे दोस्तों आपको मल्टीपल लोकेशंस पे और मल्टीपल पोस्टों पे जॉब देखने को मिलने वाला है। अब इस पेज पे आने के बाद कैसे जॉब का प्रोफाइल निकालना है, कैसे अप्लाई करना है, मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स मिल जाता है। सर्च बॉक्स में आप कीवर्ड, टाइटल, स्किल्स दे के जॉब का डिटेल निकाल सकते हो, जॉब सर्च कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आप लोकेशन भी सिलेक्ट कर सकते हो, यानी कि आप किस लोकेशंस का जॉब ढूंढ रहे हो वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट वगैरह भी कर सकते हो। बाकी नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ओपनिंग देखने को मिलेगा, यानी कि अभी के दौरान जो भी यहाँ पे इन्फोसिस कंपनी में जॉब चल रहा होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो डेवलपर का जॉब है, पुणे लोकेशंस का जॉब है। और नीचे आओगे तो यहाँ पे कंसल्टेंट में जॉब है जो कि हैदराबाद लोकेशंस का जॉब है। और नीचे आओगे तो ऐसे ऐसे करके अलग अलग पोस्टों पे और अलग अलग लोकेशंस पे जॉब देखने को आपको मिल जाएगा। सो करना क्या है, अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट पे अप्लाई करना है, किसी भी पोस्ट का आपको डिटेल निकालना है तो आप लोगों को उस पर क्लिक करना है। मैं आपको एक सिंपल सा डेमो दिखा देता हूँ। जैसे कि ये पुणे लोकेशंस का जॉब है और ये डेवलपर का जॉब है। अगर इसके लिए हमें अप्लाई करना है तो हम यहाँ पे व्यू एंड अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे व्यू एंड अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो जॉब का प्रोफाइल यहाँ पे पूरा आ जाएगा, यानी कि जॉब का डिस्क्रिप्शन प्रोफाइल आ जाएगा जिसमें आपको जॉब के बारे में सारा डिटेल मिल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों पोस्ट का नेम है, यहाँ पे कंपनी नेम है। और नीचे आओगे तो यहाँ पे देख सकते हो कोड वगैरह दिया गया है, वर्क एक्सपीरियंस का डिटेल है, जॉब का टाइटल है और यहाँ पे एजुकेशनल रिक्वायरमेंट्स में क्या मांगा गया है यहाँ पे दिया गया है, जैसा कि देख सकते हो। और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होगा, सब कुछ डिटेल यहाँ पे दिया गया है जो कि आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है। और अगर आप एलिजिबल हैं, आप इस पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो नीचे की तरफ आपको अप्लाई का बटन मिल जाएगा जिस पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे अप्लाई के बटन पे क्लिक करना।
जैसे आप यहाँ पे अप्लाई के बटन पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने नेक्स्ट पेज आएगा, जहाँ पे दोस्तों आपसे बोला जाता है कि आप लोग साइन इन करो, लॉगिन करो। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पे रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक रजिस्टर का फॉर्म आएगा, जहाँ पे आपको अपना जीमेल एड्रेस नाम देके यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे आपको अपना first name, middle name, last name देके यहाँ पे आपको रजिस्टर वगैरह कर लेना है। यहाँ पे फर्स्ट नेम देना है, यहाँ पे मिडिल नेम, मिडिल नेम है तो देना, नहीं तो स्किप करना। बाकी लास्ट नेम देना, ईमेल एड्रेस यहाँ पे टाइप करना और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड देना है, यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड करना है और यहाँ पे ये टिक कर लेना और सबमिट करना है। इसके बाद आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे लॉगिन कर पाओगे। लॉगिन करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी जो आपने बनाते वक्त दिया था और पासवर्ड जो आपने अकाउंट बनाते वक्त दिया था, रजिस्टर करते समय दिया था, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करोगे तो आप लोगों का यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही दोस्तों आप लोगों का यहाँ पे लॉगिन हो जाता है, इसके बाद आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। सो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमारा यहाँ पे लॉगिन हो गया है। अब लॉगिन होने के बाद दोस्तों आप लोगों के सामने ऐसा पेज आएगा जहाँ से आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सिंपल सा काम है। सबसे पहले तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना इंटरव्यू सिटी भी सिलेक्ट करना होगा। बाकी नीचे की तरफ यहाँ पे दोस्तों आपको एक्सपीरियंस का डिटेल देना है, जो भी आपका है एक्सपीरियंस वो देना है। बाकी स्किल्स आप यहाँ पे ऐड कर लेना और यहाँ पे मोबाइल नंबर देख लेना। बाकी यहाँ पे रिज्यूम अपलोड कर देना। रिज्यूम ज़रूर से ज़रूर अपलोड कर देना है क्योंकि रिज्यूम ही देखा जाएगा, यहाँ पे ज़्यादा कुछ डिटेल नहीं मांगा गया है। तो आप लोगों को यहाँ पे रिज्यूम अपलोड करना है और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आप लोगों का आवेदन हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों इन्फोसिस कंपनी में जॉब के लिए, नौकरी के लिए। सो यहाँ पे दोस्तों इस प्रकार आप लोग अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ साथ ऐसा भी नहीं है कि जिस पोस्ट पे मैंने बोला आप उसी पे अप्लाई करो। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को इन्फोसिस कंपनी में बम्पर भर्ती देखने को मिल जाता है, यानी कि अलग अलग पोस्टों पे और अलग अलग लोकेशंस पे ढेर सारा जॉब देखने को मिल जाता है। तो आपकी मर्जी है, आपको सिलेक्ट करना है कि आपको किस पोस्ट पे अप्लाई करना है, किस पोजीशंस का डिटेल निकालना है। जिस भी पोस्ट पे आपको अप्लाई करना है, जिस भी पोस्ट का आपको डिटेल निकालना है, उस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही दोस्तों आप लोगों के सामने जॉब का प्रोफाइल आ जाएगा। प्रोफाइल को आपको अच्छे से पढ़ना है और अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके अप्लाई कर पाएंगे। सो यहाँ पर दोस्तों मैंने आप लोगों को इन्फोसिस कंपनी के जॉब के बारे में सब कुछ बता दिया है। बाकी कुछ भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। और जाते जाते एक ज़रूरी बात बता दूं, कभी भी अगर आपको कोई कॉल करके, मेल करके नौकरी के लिए पैसे की मांग करे तो आपको किसी को कोई भी पैसा नहीं देना है। बाकी दोस्तों हम लोग मिलेंगे न्यू जॉब की अपडेट में, तब तक के लिए bye bye and take care.